हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग? आज हम हमारा History का चैप्टर 9 करेंगे जिसका नाम है last phase of struggle for independence. इसका मैं आपको क्वेश्चन आंसर्स दूंगा, ठीक है। इस बार हम टेक्स्ट बुक से करने वाले हैं। इससे पहले मैंने एक वीडियो में आपको इसके क्वेश्चन आंसर्स डायरेक्ट दिए हैं, अगर आप चाहो तो वो भी पढ़ सकते हो। अगर आपको टेक्स्ट बुक से करना है मार्किंग तो आप यहाँ से भी कर सकते हो, ओके। लेकिन स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स भी आपको दिए, अगर आपने नहीं देखो तो देख लो। और इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्लेलिस्ट का लिंक दिया है जिस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे 8वीं क्लास के सारे वीडियोस मिल जाएंगे, ओके। चलो स्टार्ट करते हैं। अभी देखो आप अगर इसके एक्सरसाइज में चलोगे, यहाँ पे देखो सबसे पहले आपको क्या दिया गया है, rewrite the statement by choosing the appropriate options. पहला क्या देखो, dash was the first satyagrahi of individual satyagraha. तो आपका इसमें क्या रहेगा आंसर, देखो आपका रहेगा विनोबा भावे, ठीक है, ये आपको रहेगा पहले का आंसर। सेकंड क्या है, the nation wide movement of 1942 is also called dash. तो आप इसमें क्या लिखोगे, इसमें आप लिख दोगे अगस्त क्रांति, ओके। अभी देखो थर्ड क्या है, in November 1943 Japan conquered dash islands and handed them over to Azad Hind government. तो इसमें आपका आंसर क्या रहेगा, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, ठीक है, ये आपका रहेगा थर्ड का आंसर। आगे क्या देखो अभी आपको यहाँ पे सेकंड में आपको क्या दिया है, explain the following statement with reasons. पहला क्या है, in November 1939 provincial minister of Indian National Congress gave their resignations. इसका आंसर कहां पर है आपका, पेज नंबर 40 पर है। तो चलो पेज नंबर 40 पर चलते हैं। तो देखो आप पेज नंबर 40 पर जब आओ, आप आओगे, पहला जो पेज है आपके चैप्टर का, तो यहाँ पे देखो आपका आंसर है 2.1। यहाँ से स्टार्ट होगा, क्या रहेगा पहला point, the second world war began in Europe in 1939। The then Viceroy Lord Linlithgow declared that India has joined the war on the side of the British. अगला पॉइंट आपका रहेगा, England claim that that it is fighting to save democracy in Europe. अगला पॉइंट आपको, the Indian National Congress demanded that if the claim was true then England should immediately grant freedom to India. उसके बाद देखो अगला पॉइंट आपको जो आखिरी रहेगा क्या रहेगा, England refuse to fulfil this demand and therefore the provincial minister of Indian National Congress resign in November 1939। यहाँ पे आपका 2.1 कंप्लीट हो गया, ओके। आगे चलो भी आगे देखते हैं आपको क्या है। सेकंड में अभी देखो आपको क्वेश्चन क्या दिया गया है। सेकंड क्वेश्चन आपका, the Indian National Army had to lay down their arms. इसका आंसर है पेज नंबर 43 पर। तो चलो पेज नंबर 43 पर चलते हैं। यहाँ पे देखो पेज नंबर 43 पर आपका ये आंसर है, यहाँ पे 2.2 का है। कहाँ से स्टार्ट होगा आपका, पहला पॉइंट ये रहेगा, in November 1943 Japan conquered Andaman and Nicobar islands and handed them over to Azad Hind government. अगला पॉइंट रहेगा, Netaji renamed them as Shaheed and Swaraj respectively. उसके बाद अगला पॉइंट रहेगा, in the same period of, uh, the campaign of Imphal remained incomplete because of Japan stopped helping the Indian National Army. उसके बाद आखिरी में आपको क्या लिखोगे आप, Japan accepted defeat on 18 August 1945, Subhash Chandra Bose died in the plane accident. On this background the soldiers of Indian National Army had to lay down their arms. यहाँ पे आपका 2.2 कंप्लीट हो गया, ओके।
आगे भी आते हैं, देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन क्या है अभी देखो आप यहाँ पे देखोगे क्या है, the parallel government became a source of inspiration to the people. इसका आंसर है पेज नंबर 42 पर। तो चलो पेज नंबर 42 पर चल-, चलते हैं। यहाँ पे देखो आपको, यहाँ पर आपका आंसर है। इसमें देखो पहला पॉइंट आपको क्या रहेगा, at some places in the country British officers were driven और driven out, the people's government was established, these are called parallel government. ये पहला पॉइंट। अगला पॉइंट देखो आप अगले, अगले, अ, ये वाले पैराग्राफ पे आके लिखोगे क्या रहेगा, people started accepting the verdicts passed by the people's court appointed by the parallel government. अगला पॉइंट रहेगा opposition to, opposition to money, uh, money lenders, prohibition on liquor, spread of literacy, opposition to caste, uh, distinctions, many such constructive work was done by this government. उसके बाद लास्ट पॉइंट रहेगा due to it the parallel government became an source of inspiration for the public. ठीक है, यहाँ पे हमारा ये कंप्लीट हो गया 2.3। आगे देखो आप भी आपको क्या है, यहाँ पे आपको है कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल। यहाँ पे देखो ऑर्गेनाइजेशन है, यहाँ पे फाउंडर है। तो यहाँ पे देखो क्या रहेगा, फॉरवर्ड ब्लॉक, इसमें क्या रहेगा नेताजी सुभाष चंद्र बोस। उसके बाद आपको क्या है इंडियन इंडिपेंडेंस लीग, इसमें क्या रहेगा रास बिहारी बोस। फिर तूफान सेना, इसमें क्या रहेगा बापू लाड। ठीक है, ये हो गया हमारा। अभी यहाँ पे देखो फोर्थ में क्या है हमें, answer the following questions in brief. पहला क्वेश्चन क्या है, how do you find contribution of Shri, uh, of Shirish Kumar to be inspirational. तो इसका आंसर हमारा पेज नंबर 41 पर। तो चलो पेज नंबर 41 पर चलते हैं। तो यहाँ पे देखो पेज नंबर 41 पे आप यहाँ पे डू you know के सेक्शन में आओगे, यहाँ पे आपको यहाँ से स्टार्ट करना है आंसर। क्या रहेगा, at Nandurbar the school children under the leadership of Shirish Kumar carried out procession holding the tricolour flag, the slogan of Vande Mataram was given. ठीक है, अगला पॉइंट रहेगा the police became furious and open firing on small children as well. Last point रहेगा in this firing Shirish Kumar, Laldas, Dhansukh Lal, Shashidhar, Ghanshyam, the school children became martyr. तो देखो यहाँ पे जो आपका है 4.1 कंप्लीट हो गया है। ओके, चलो अभी आगे चलते हैं। अब देखो सेकंड में क्या, why did British prime minister send sir Stafford Cripps to India. तो इसका नंबर, अ, आपका आंसर पेज नंबर 40 पर। तो देखो पेज नंबर 40 पर आप आओगे तो यहाँ पे देखो आपका आंसर है, यहाँ पे देखो क्या रहेगा आपका पहला पॉइंट क्या रहेगा, during the second world war England supported America against Japan. अगला पॉइंट क्या रहेगा, the Japanese government, uh, army reach the eastern border of India. उसका अगला पॉइंट क्या रहेगा, the British realise that if Japan attacked India then they will need cooperation from the Indians. अगला पॉइंट क्या रहेगा, hence the British prime minister Winston Churchill sent sir Stafford Cripps to India. ठीक है, यहाँ पे हमारा ये आंसर कंप्लीट हो गया है 4.2। अब देखो आखिरी जो हमें है, आखिरी में हमें क्या दिया गया है यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको है what kind of reaction was seen during the spread of news of arrest of main leaders of the Indian National Congress. तो इसका आंसर आपका है पेज नंबर 41 पर। तो देखो पेज नंबर 41 पर आपका ये आंसर यहाँ पर है।
यहाँ पे देखो आप देख सकते हो, पहला पॉइंट क्या रहेगा, the news of arrest of important leaders of Indian National Congress spread out all over the country. अगला पॉइंट है the angry mob took out procession at various places even though police lathi charged and open firing on the public, but still people were not afraid. उसके बाद अगला पॉइंट रहेगा the, the agitators attacked some places, jails, police stations, railway railway stations etcetera. उसके बाद अगला पॉइंट क्या रहेगा आपका, They tried to, uh, take control of government offices. In Maharashtra, the young and, uh, old struggled with determination and boundless courage at places like Chimur, Ashti, Yawali, Mahad, Gargoti, etc. and made struggle immortal. ठीक है, तो यहाँ पे आपका ये आंसर भी कंप्लीट हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है, हमने सारे आंसर कर दिए। ये हमारा आखिरी था क्वेश्चन, हमने याद कर लिया है। तो अभी अगले वीडियो में मैं आपको दूंगा टेंथ चैप्टर जिसका है, नाम है आर्म्ड रिवॉल्यूशन मूवमेंट, तो ये हम करेंगे। ओके, तो मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.